दोस्तों नमस्कार, आज की ये वीडियो आपकी आंखों में चमक ला देगी अगर आप इस खबर से सरोकार रखते हैं। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अटेर चंबल पुल के बारे में। ये नदगवां और जैतपुर के रास्ते होते हुए अटेर तक जाने वाले रास्ते पर बनने वाला पुल है। बहुत सारे मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं, जो व्यूअर्स हैं, बहुत दिन से डिमांड कर रहे थे कि इस पुल की वीडियो बनाएं और इसकी जानकारी दें। तो दोस्तों आज मैं वीडियो लेके आ गया हूं और आपको ये भी बताऊंगा कितना काम हो गया है और आपको ये जानकारी भी दूंगा कि ये पुल अब फाइनली कब तक बनकर तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों आगरा के जैतपुर और मध्य प्रदेश के भिंड के बीचों बीच चंबल नदी के अटेर घाट पर पुल आकार लेने लगा है। अठारह पिलर खड़े किए जाने के बाद अठारह पिलर की जो खबर है हमने पहले ही आपको दिखा रखी थी। एक पिलर था वो अंदर धंस गया था, उसका भी वीडियो मैंने आपको बनाया था, वो भी आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं। तो अठारह पिलर बनने के बाद अब जो स्लैब्स हैं, जो दो पिलर के ऊपर जो स्लैब आते हैं, उनके रखने का भी काम शुरू हो गया है। और आशंका है कि जून दो हज़ार तेईस में पुल के अस्तित्व में आने की जो उम्मीद है वो है। इसके बाद आगरा, फिरोजाबाद, एटा, मथुरा की जो दूरी है पचास किलोमीटर तक घट जाएगी और जो यूपी के लोग हैं उनके लिए अटेर, भिंड और ग्वालियर की जो दूरी है वो भी पचास किलोमीटर तक कम हो जाएगी। तो दोस्तों दिसंबर दो हज़ार सोलह में तिरसठ पॉइंट पचहत्तर करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले अटेर पुल की बुनियाद रखी गई थी। शुरुआत में इसका जो बजट था वो था तिरसठ पॉइंट सेवन पाँच करोड़, ठीक है। तो उसके बाद कई अड़चनों की वजह से पुल का निर्माण कार्य वक्त पर पूरा नहीं हो पाया और उसके बाद इसका बजट बढ़ाना पड़ा, क्योंकि इसका जो एक पुल है, इसका जो एक पिलर है वो धंस गया था, तो बजट को थोड़ा सा बढ़ाना पड़ा और बजट हो गया एक सौ दस दशमलव चालीस करोड़ रुपए। कोरोना काल के पहले निर्माणाधीन पुल अठारह में से सत्रह पुल पहले ही बन चुके थे। पांचवा जो पिलर था वो धंस गया था, उसके निर्माण कार्य के लिए बेंगलोर से एक मशीन मंगवाई गई थी, उसके बाद उसका निर्माण कार्य पूरा हो चुका था। तो दोस्तों निर्माण एजेंसी नारायण दास कंपनी के साइट प्रभारी नारायण सिंह ने बताया है कि पिलर निर्माण के साथ ही स्क्रैप का भी निर्माण कार्य शुरू हो गया था। जून दो हज़ार तेईस तक पुल अस्तित्व में आ जाएगा। बताया कि पुल चालू होने के बाद बाह और भिंड के बीच करीब डेढ़ सौ गाँवों के लोग लाभान्वित होंगे। भिंड से आगरा, फिरोजाबाद, एटा और मथुरा की दूरी भी पचास किलोमीटर कम हो जाएगी, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था। तो दोस्तों इस पुल के बनने के बाद जो ये आपका नंदगवां जैतपुर के पास ही एक गांव पड़ता है, इसके पास का क्षेत्र है वो भी काफ़ी डेवलप हो जाएगा। यहाँ भी चंबल सफारी अपना एक नया रूप ले लेगी और साथ में ही सबसे बड़ा फ़ायदा होगा अटेर के जो किला है उसको। अटेर का जो किला है वो वैसे ही बहुत खूबसूरत है, Bhadawar राजाओं की शान है और वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा और काफ़ी बढ़िया मरम्मत का कार्य चल रहा है। मैंने ater pul का भी बढ़िया एक वीडियो बना रखा है, पूरा डिटेल वीडियो, उसमें हमने पूरी जानकारी दी है ater pul की। अगर आपने नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको हमारे चैनल में मिल जाएगा, आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो जब ये पुल बन जाएगा तो जो यूपी के आसपास के लोग हैं वो ater pul को और क्रॉस करके आसानी से अटेर वाले किले को देख पाएंगे और जो ये क्षेत्र है इसमें भी काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो अटेर जो गांव है उसमें भी काफ़ी डेवलपमेंट आ जाएगा। तो दोस्तों, मेरे बहुत सारे व्यूअर की डिमांड थी, बहुत दिनों से बार बार बोल रहे थे, तो मैं वहाँ जा तो नहीं पाया, लेकिन आपके लिए ये महत्वपूर्ण जानकारी लेके आया हूँ। तो आप सामने देख पा रहे होंगे वीडियो में कि जो स्लैब है स्टार्टिंग वाला, देखिए ये पहला जो पहला खंबा है और जहाँ से पुल शुरू होता है उसके बीच में जो स्लैब है वो रखा जा रहा है। ऐसे ही स्टेप बाय स्टेप पूरे के पूरे जो पुल है उसका निर्माण कार्य पूरा होगा। तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी, बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आपको थोड़ी सी भी पसंद आई है तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि हम ऐसे ही वीडियो अपने क्षेत्र की जानकारी भरे वीडियो लाते रहते हैं। अब गाइज आपसे मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। हमारे साथ बने रहिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और इस खबर को भी अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़रूर शेयर कीजिए। धन्यवाद।